ये गाईज वेगम टे इस्ट पॉइंग मैसेफ रशिका और गूड मॉनिंग तो अल फ्यू अभी हम लोग यहां पर डिस्कूस करने वाले इंसाइट आई इस की स्टाटिक कुईज जो कि हमारे दिसम्बर मन की तो दो मैगजी ने एक आपकी स्टाटिक की और एक करेंट अफ कीजिए प्लेइलिस्ट में आकर आप लोग हर मंद के यहां पर कुई सेशन देख सकते हो तो चलिए अब हम लोग यहां पर स्टाट करते कुईज की तो चलिए स्टाट करते हैं 11th कुशन से लेकिन आज के यह आपकी 1st कुशन है मेरे आंसर देने से पहले आप लोग अपनी आंसर को जरूर टिक मार्क कर लीजगा और लास्में मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए कि कितने आपके टोटल मार्क्स आएं तो यहां पर कुशन से हमारी परलेमेंटरी फॉर्म और कर लेड़ेड तो यह किस चीज़ पर इंशास करती है यह पतानी आपको तो सबसे पहले यहां पर स्टेमेंट कहिए एक सेटिंद्ट बलर है इसको करेंगा है तो फर्स स्टेटमेंट है यहां पर एक सगेंड एक जो कि यहां पर independent body के द्वारा administer की जाती है फूर्थ है independence जो कि यहां पर legislative और executive organ के बीच में तो parliamentary form of government जो है किस चीज़ पर emphasize करती है यह आपको बताने है बिल्कुल basic सी questions है अगर आप लोग को parliamentary form of government की meaning पता है तो आप लोग यहां पर answer दे सकते हो और इसकी correct options है यहां पर D यानि कि जो legislative और executive organ है उसके interdependence को हम लोग यहां पर parliamentary form of government कहते है B जो है यहां पर आपको देखने को मिलेगा एक valid है जो कि हमारे presidential system में यानि कि separation of power जो हम लोग देखते है presidential system में होता है लेकिन parliamentary system में जो है interdependence होते है यानि कि legislative organ और executive organ एक दूसरे पर interdependence होते है Parliament में जो आप देखोगे कि democratic elections जो है वो हमारे Parliament में जो है यहां पर आपका best नहीं है democratic elections में और even adult franchises में यह जो है entirely nominated body होता है और यह largely use किया गया था हमारे colonial rule में तो A और C जो है वो हमारा incorrect ही हो गया साथी इंडिया में बात करें तो executive जो है legislative की पास है और legislature जो है यह हमारे executive के दौरा lead किया जाता है तो इसलिए यहां पर आपको देखने को मिलेगा D जो है हमारी correct option है ओके यह आपका correct लिखा गया तो चलिए हम आते है 12th question number में यहां पर आपको correct statement बतानी है और यह है interim government से related जो कि 1946 में formed हुई थी फर्स statement है कि यह हमारे जो है पहली बार इस तरह की cabinet जो है इंडिया के history में बनी थी जिसमें दोनों है Congress है और Muslim League भी है जो कि center में power share किये थे second है जो interim government है वो यहां पर जो function करती है वो government of India 1935 के according करती है third है कि जो interim government है वो function तब तक की है जब तक इंडिया जो है एक sovereign democratic republic नहीं बन गई है तो यहां पर आपको correct बतानी है first and second, first only, first and third, second and third फो यहां पर पहले आप अपने answer दे लिजे फिर मैं यहां पर बताती हूं तो यहां पर जो correct answer है वो first statement ही है second and third फो यहां पर incorrect है तो B is the correct option यहां पर हो गई अब आई यह detail में देखते है second of September 1946 को the interim government of India जो है वो जबाहल ना नहरू की द्वारा बनाया गया था यह पहली बार इस तरीकी की cabinet थी हमारे Indian history में जिसमें Congress और Muslim League दोनों जो है इंडिया और पाकिस्तान के द्वारा सक्सीड किया गया था जो interim government है वो यहां पर function की थी जो हमारे पुरानी Government of India Act 1919 है उसके according ना कि यहां पर 1935 के according तो इसलिए यहां पर second and third statement हमारे incorrect हो गई अब आते ही third number question यहां पर आपको correct बतानी है और यह है governor of state से related question फर्स्ट है कि अगर हमें constitution के according देखे तो same person जो होते हैं वो यहां पर दो या दो से ज्यादर state के governor हो सकते हैं second यह कि जो impeachment process है वो similar है जैसे कि हमारे president of India की होती है third है कि जो governor है वो यहां पर determine करते है कि कितना यहां पर government of Assam, Meghalet, Tripura और Mizoram को यहां पर pay किया जाएगा जो कि autonomous tribal district council है और यह जो है as a royalty accuring है और यह mineral exploration से यहां पर आपका license दिया जाता है तो कितना amount pay करना है यह government यहां पर determine करते है तो आपको correct बतानी है first and second, first and third, third all the second and third तो यहां पर third की जो correct answer है first statement यहां पर correct है, second statement यहां पर भी correct है लेकि जो impeachment process है आपको प्ता है कि यहां पर equal नहीं है यानि कि President of India की जासा नहीं है तो हमारे first and third statement यहां पर correct होगे हैंस P is the correct option अब यहां पर detail देख लेते हैं जो 7th Constitution Amendment Act है 1956 की उसके द्वारा कहा गया है कि जो एक governor होते हैं वो एक से ज़्यादा state के भी हो सकते हैं appointment की बात करें तो governor और जो lieutenant governor होते हैं वो president के द्वारा appointment के जाते हैं removal की बात करें तो जो term होती है यहां पर कोई भी तरीके का impeachment का सवाल ही नहीं होता है कि यह प्रिसिडेंट के pleasure से ही रहते हैं ओके और थार्ड statement तो ऐसे भी correct है अब आते हैं fourth question में यह separate state flag से related तो यहां पे बहुत ही important topic हो जाती है तो इससे आपको correct बताने है first statement है कि जो supreme court है उसनों ने कहाए कि ऐसा कोई भी prohibition नहीं है हमारे constitution में state के लिए कि उनका खुद का यहां पर अपना flag हो second है कि अगर हमनों constitution के according देखे तो एक flag जो है हमारे concurrent list में आती है third है कि जो flag code of India 2002 है वो यहां पे prohibition imposed नहीं करती है किसी के state flag में तो यहां पर आपको correct बताने है first and second first only first and third second and third तो यहां पर अगर correct answer की बात करूं तो यहां पर जो हमारे सुप्रिम कोट का यह कहना था कि constitution में कहीं भी रोक नहीं है state के लिए कि वो अपने flag को लेकर आ सके जो manner है जिसमें कि state flag जो host किया जाएगा उसको dishonor नहीं करना यानिकि national flag को dishonor नहीं करना है यह चीज़ कही गई थी constitution में देखे तो एक flag जो है वो हमारे 7th schedule में है ही नहीं तो यहां पर आपका जो कहा गया है concurrent list यह गलत हो गई क्योंकि 7th schedule में हमारे 3 list होते है center list, state list और concurrent list तो flag को इसमें रखा ही नहीं गया है इसलिए आपको यादखना है बस article 51A में है जो कि कुछ duties है fundamental duties कि हर एक citizens को जो है constitution के द्वारा अपने national flag का यहां पर सम्मान करना है even आप लोग देखोगे कि जो flag code of India है 2002 उसमें भी इस तरीके का prohibition नहीं है कि कोई भी state जो है अपनी flag नहीं रख सकती है हर एक state अपनी flag रख सकती है ऐसा कहीं भी रुकावत नहीं है तो यह चीज़ आपको यादखना है अब आते ही fifth number question में यहां पर आपको correct बताने है first statement है कि जो department of official language है वो यहां पर independent department of ministry of home affairs के जैसा उसको यहां पर set up किया गया था कि वो एक progressive use लेकर चले हिंदी की और हिंदी जो है यहां पर आप महारी union की official purpose के लिए होनी चाहिए second day की constitution में इस तरह के convention नहीं किया गया है official language के बारे में third day की जो context है यह एक computer software है जो कि department of official language के दोरह develop की गई थी जो कि सारे तरीके के official file को English से हिंदी में यह convert करती है तो यहां पर आपको correct बताने है first and second second and third first and third first second third तो यहां पर जो correct answer है वो हमारी first and third है second statement यहां पर incorrect है इट मींज कि यहां पर हमारी C option correct हो गई अब आप यह देखते है अगर हमनों यहां पर देखे constitution के साथ और legal provision के साथ जो कि हमारे official language के बारे में और यहां पर हिंदी के use को काफी promote किया जाता है कि official purpose के लिए हम लों हिंदी यूज करें तो department of official language जो है वो यहां पर independent department of ministry of home affairs को setup की थी और तब से यह department काफी efforts लगा रही है कि बहुत अच्छी तरीके से progressive use हो सके हिंदी का तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा साथी part 17 जो हमारे constitution of India है जिसमें article 343 से 351 में यहां पर आपको देखने को मिले है कि official language के बारे में बाते रखी गई है जो mean provision है वो यह है कि official language जो union का है वो यहां में हमारे दो आर्टिकल में 343 और 344 में और official language की बारे में देखे तो यह हमारे 8th schedule में भी रखी गई है तो इसलिए हमारे यहां पर second statement incorrect होगए यहां पर कहा जा रहा है कि constitution में mention ही नहीं तबकि constitution में mention है क्योंकि अभी जो है हमारे news में भी यह बात रही थी यहां पर आप लोग देखोगे कि department जो है एक computer software यहां पर develop करी है जिसका नाम है contest तो यह सारे तरीकी की जो यहां पर आपका English to Hindi जो है वो translate यहां पर किया जाएगा अब आते 6th number question में यहां पर आपको correct statement बतानी है और यहां पर है constitution of provisions जो भी इंडिया citizenship के लिए आप लोगो पता है कि CAV के लिए और CEA के लिए कितना जादा है यहां पर आपका जो है प्रोटेस्ट हो रही है तो इससे related questions तो बनना ही है तो इसलिए हम लोग यहां पर static portion भी देख लेते हैं बहुत important यह question है first statement है कि कोई भी person जो कि यहां पर citizens of India नहीं है और नहीं हो सकते अगर उन्होंने voluntary acquired की गई है foreign state की किसी भी citizenship को यानि कि अगर आपको foreign state की citizenship को acquired किये वह हो वहां की citizenship हो तो आपको इंडिया का citizenship नहीं माना जाएगा second है कि union cabinet जो है प्राइम मिस्टर की दौर है हेट किया जाता है और उनकी पास power है कि कोई भी provision वो बना सकते acquisition, termination जो भी citizenship का करना है और सारे matter जो कि यहां पर citizenship से related है तो आपको यहां पर correct statement बतानी है first only, second only, both यहां पर अगर six की correct answer की बात करूँ तो यह है first, it means की first statement यहां पर person अगर foreign country की दूसरे country के अगर आप ले लेते हो तो आपकी इंडिया की citizenship खतम हो जाएगी, वहीं अगर article 10 की बात करें तो यहां पर हर एक person जो कि यहां पर citizens of India है तो वो इस तरीके से citizens वो continue रहेंगे और कोई भी provisions जो की कानून यहां पर parliament की द्वारा बनाया गया है तो वो ह समेशा से इंडिया के citizens ही रहेंगे जो parliament है उनके पास power है कि कोई भी provisions वो रख सकती है अगर किसी के भी citizenship को यहां पर acquire करने की बात हो यहां पर terminate करने की बात हो तो यहां पर हमारे second statement बस इसलिए गलत हो गए क्योंकि यह parliament का power है यहां पर prime minister के पास इस तरीके की power नहीं है त यहां पर है fundamental right जो कि हमारे constitution के तुवारा guarantee की गई है तो तीन statement है आपको correct बतानी है फरस्ट है कि जो fundamental right है यह हमारे available है arbitrary actions जो state की है उसके against में और action जो private individual है उसके against में secondary की जो parliament है वो यहां पर हमारी ordinary act के तुरू curtail भी कर सकती है इस right को और repeal भी कर सकती है नेक्स्ट है कि जो sixth right है जो हमारे article में यहां पर guarantee की गई है उसको suspend भी किया जा सकता है जब emergency यहां पर हमारे armed rebellion की ground में यह declare हो जाए तो तो आपको यहां पर correct बतानी है first and second, first and third, first only second and third so seventh की यहां पर correct answer की बात करूँ तो यहां पर first statement हमारी correct है second and third यहां पर incorrect है it means C is the correct option अब detail में देख लेते हैं इन में से बहुत सारे है जो कि हमारी यहां पर available है arbitrary action of state के against में और individual private individual के भी against में यहां पर जो आप देखोगे कि इस तरीकी की जो fundamental right है यह पूरी तरीके से आपक जो है sacrosate या permanent नहीं है यह जो parlement है ना इसको curtail भी कर सकती है हटा भी सकती है काट भी सकती है और वापस भी ले सकती है लेकिन बस यह constitutional amendment act की थुरू कर सकती है कोई भी ordinary act की थुरू नहीं कर सकती है तो इसलिए हमारे second statement incorrect हो गई ठर्ड है कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यह सिर्फ यहाँ पर national emergency आपका जब suspend किया जा सकती है जब national emergency आपका लगाया जाएगा तो यहाँ पर सिर्फ article 20 और 21 के अलावा सारे जो हमारे fundamental rights है वो यहाँ पर automatically suspend हो जाते हैं लेकिन यहाँ पर जो six right हमारे article 19 में दी है ना तो वो बस emergency जब हमारे दो reason में लगेगा तभी यह हटेगा और यह है जब war होगे और external aggression होगे तभी article 19 के जो हमारे six provisions है six हमें जो freedom दिया गया वो यहाँ पर आपका जो suspend हो जाएगा तो यहाँ पर armed rebellion के cases में नहीं होगा यानि कि internal emergency है तो इसके case में हमारे article 19 जो है वो direct हो गई तो यह आपको detail याद रखना होगा इसका और कोई option नहीं है अब आते हैं यहाँ पर हम लोग eight number question में यहाँ पर DPSP से related है तो तीन statement है आपको correct बतानी है फर्स्ट है कि यह constitution instruction है state के लिए वो भी legislative, executive और administrative matter में सेकेंड है कि यहाँ पर establish किया जाएगा economic और social democracy धर्ड है कि यह हमारे सारे citizens को secure करेगी एक uniform civil court वो भी throughout the country में और यह एक socialistic principle के part है तो आपको correct बतानी है first and third यहाँ पर यहाँ पर अगर मैं correct answer की बात करूँ तो यहाँ पर जो third statement है वो automatically यहाँ पर incorrect है क्योंकि यह जो uniform civil court है यह हमारे socialistic principle का part नहीं है बाकि यह जो first and second statement है यह correct है it means की B is the correct option तो अगर हम लोग बात करें जो DPSP है directive principle of state policy यहाँ पर यह कुछ ideas करती है state को कि वो अपने दिमाग में रखे जब यहाँ पर fundamental rights दिया जा रहा है और वो अगर कोई भी policies यहाँ पर formulate कर रहे है और law बना रहे तो उनको कुछ यहाँ पर directive दी जारी है जिनको उनको अपने mind में रखना है तो यह constitutional instructions है और recommendation है जो कि state को दिया जाता है सारे matter में यानि कि legislative executive और administrative matter में DPSP की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा comprehensive economic social और यहाँ पर political program है modern democratic state के लिए इसका यही aim है कि एक justice यहाँ पर provide करना है liberty होनी चाहिए लोगों को equality देना है fraternity देना है जो भी हमारे preamble में लिखा गया है साथी आप देखोगे कि सारे citizens को यहाँ पर uniform civil court जो यहाँ provide की जाने की बात की जारे है वो भी article 44 में तो यह liberal intellectual principle है ना कि socialistic principle है अब आते नाइन्थ question में यहाँ पर आपको corrective statement बतानी है वो भी यहाँ पर आपका जो है right to constitutional remedies जो हमारे article 32 में है उससे related कुछ questions है बस देकि जो supreme court है वो यहाँ पर article 32 के तहत rule करी है कि यह एक basic feature से constitution की second देकि जो fundamental right और दूसरे जो statutory right है वो यहाँ पर article 32 के तहत in force की गई है third देकि जो supreme court है उनके पास दोनों है यानि कि exclusive और original jurisdictions है अगर हम भी fundamental right के case में देखे है fourth है कि article 32 जो है उसको हम लोग invoke नहीं कर सकते है जो कि constitutionality को यह determine करती है executive order को और legislative को अलिस जब तक यह directly जो है हमारे fundamental right को अगर infringe नहीं करती है fundamental right को अगर यह नुकसान नहीं पहुचाती है तो यह किसी और चीज़ को यहाँ पर हमारे executive or legislative order को यह determine नहीं करेगी तो इसमें आपको correct बताने है first and fourth second and third first second third second third fourth तो यहाँ पर आगर मैं 9th की correct statement की बात करूँ तो यहाँ पर जो हमारी article 32 है यह basic feature of constitution है तो first यहाँ पर correct है तो B and D यहाँ पर remove हो गया उसके बात फोर्थ statement की बात करूँ तो यह बिल्कुल सही है article 32 जो है आपका तभी यह लगाया जाता है जब आपके fundamental right booklet होते है ना कि कोई यहाँ पर executive order का अगर हन इतनी भी fundamental right दी गई है उसी को save करने के यहाँ पर दिया गया है तो fourth यहाँ पर correct है तो first and fourth यहाँ पर हमारी correct है तो A option यहाँ पर correct हो गई तो इस तरीके से आप solve कर सकते हो first statement की बात करें तो यह हमारी जो है बिल्कुल correct है second की बात करें तो सिर्फ fundamental right है जो कि constitution के दौरा guarantee की इसको देखा जाएगा ना कि कोई भी non-fundamental constitutional right is statutory right यह सब इस चीज़े नहीं देखी जाएगी statement 3 की बात करें तो जो हमारी fundamental right को enforce करने का case है तो जो भी हमारी supreme court की jurisdiction है यह original है यह exclusive नहीं है तो यहां पर article third statement में क्या था कि यह exclusive भी है original भी है no यह सिफ original यह jurisdiction है अब आते 10th question में और आज की last question है यहां पर आपको correct बताने है first statement है कि जो cabinet secretariat है वो settle करती है inter-ministerial dispute को second है कि जो cabinet secretarial है यह ex officer chairman होते है civil service board के third है कि जो parliament है वो यहां पर legislative council को abolish भी कर सकती है create भी कर सकती है अगर कोई भी concern जितने भी legislative assembly है वो एक resolution pass कर दे और एक simple majority अगर वो जीच जाए तो यहां पर आपको correct बताने हैं यह भी statement बहुत जादा important है क्योंकि आपको पता है कि अभी आंत्रप्रदेश जो है अपने हापे legislative council को abolish करने की बात कर रहे है तो इस तरीकी कि statement आपको पता होना चाहिए तो यहां पर correct answer आपको बताना है third only, third and second, first and second, second या फिर second only तो यहां पर अगर मैं correct statement की बात करूँ तो first and second statement बिल्कुल correct है third यहां पर incorrect है तो यहां पर आपका directly जो answer हो गया वो C हो गई तो परलेमेंट जो है वो यहां पर abolish कर सकती है और create कर सकती है legislative council अगर वहां के concerned legislative assembly एक resolution पास कर दे और वो भी एक special majority से special majority बहुत जादा ज़रूरी है simple majority से यह काम नहीं चलेगा okay abolish करने और create करने के लिए दूनों के लिए आपको यहां पर देखना है कि इस simple majority नहीं है यह आपका special majority की ज़रूरत है okay so guys हमारी यहां पर political lesson complete होगे 10 relations पूरी complete है next time लोग यहां पर geography start करेंगे तो आपको आज बतानी है कि turn out of आपको कितना marks है साथ ही अगर आपको यह listen अच्छी लगती है तो बस एक like कर दीजे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर सकते हैं और इस PDF को मैं अपने telegram channel पर upload कर दी हूं जो की resource point के नाम से आप आपको न्यू वीडियो की notification जल्दी ही मिल सकें थैंक यू